नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साइमा। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal Supreme Court के एक फैसले से अब सदमे में आ गए हैं। Supreme Court ने एक मामले की सुनवाई करते हुए कहा है कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ED किसी को भी बुला सकती है और बुलाए तो हाजिर होना होगा। दिल्ली शराब घोटाले में Kejriwal को अभी तक ED आठ सम्मन भेज चुकी है। ED ने आठवें सम्मन पर Kejriwal को 4 मार्च को पूछताछ के लिए बुलाया है और इससे पहले Kejriwal ने सभी सात सम्मन पर अलग-अलग बहाने बनाए और ED के सामने पूछताछ के लिए पेश नहीं हुए। लेकिन अब Supreme Court के इस आदेश के बाद ये साफ हो गया है कि Kejriwal को ED के सामने पेश होना ही होगा। झारखंड के मुख्यमंत्री रहे हेमंत सोरेन को भी ED ने 10 सम्मन जारी किए थे और आखिर में उन्हें भी सरेंडर करना पड़ा और अब Kejriwal की बारी है। Supreme Court के फैसले से Kejriwal की मुसीबतें बढ़ी। Kejriwal अब तक ED के सात सम्मन की अनदेखी कर चुके हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि ED के सम्मन की कोई अनदेखी कर सकता है क्या? वहीं Supreme Court ने पीएमएलए यानी मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम कानून को लेकर जो टिप्पणी की है वो Kejriwal के साथ-साथ और कई लोगों की मुसीबत भी बढ़ा सकती है। Supreme Court ने कहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में अगर कोई जांच बैठती है और ED किसी को सम्मन जारी करती है तो फिर उस सम्मन का सम्मान और जवाब देना जरूरी है। Supreme Court ने पीएमएलए कानून की धारा 50 की व्याख्या करते हुए ये बातें कही। Supreme Court में सुनवाई के दौरान जस्टिस बेला एम त्रिवेदी और जस्टिस पंकज मित्तल की बेंच ने इस बात पर जोर दिया कि ED की तरफ से बुलाए जाने पर व्यक्ति को हाजिर होना होगा और पीएमएलए के तहत कार्रवाई के मुताबिक अगर जरूरी हुआ तो सबूत भी पेश करना होगा। Supreme Court ने यह फैसला तमिलनाडु के एक मामले में दिया। दरअसल ED यानी प्रवर्तन निदेशालय तमिलनाडु में एक कथित रेत खनन घोटाले की जांच कर रही है। ED ने इसी जांच के सिलसिले में तमिलनाडु के पांच जिला कलेक्टर को सम्मन जारी किया था। तमिलनाडु सरकार ने पांचों अधिकारियों की तरफ से ED के सम्मन को मद्रास उच्च न्यायालय में चुनौती भी दी थी और हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद ED के सम्मन पर रोक लगा दी। ED ये मामला लेकर Supreme Court पहुंची हुई थी और ED का कहना था कि मद्रास हाईकोर्ट के सम्मन पर रोक सही नहीं है। Supreme Court ने ED के तर्कों को सही माना और सम्मन पर लगी रोक को हटा दिया। इसका मतलब ये है कि तमिलनाडु के पांचों अधिकारियों को अब ED के सामने पेश होना होगा। प्रवर्तन निदेशालय ने Kejriwal को पांच सम्मन देने के बाद भी पेश नहीं होने पर दिल्ली की अदालत का दरवाजा खटखटाया था और इस पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने 7 फरवरी को सुनवाई करते हुए 17 फरवरी को पेश होने के लिए भी कहा था।
वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कोर्ट में पेश हुए Kejriwal. ED के सम्मन पर पेश न होने पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में 17 फरवरी को Kejriwal वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश हुए और सुनवाई के दौरान उन्होंने कहा कि अगली पेशी में मैं खुद आऊंगा। विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा और बजट सत्र के चलते इस बार नहीं आ सका। कोर्ट ने मामले की अगली तारीख अब 16 मार्च तय की है और इस बीच में शराब घोटाले में ED ने Kejriwal को 27 फरवरी 2024 को आठवां समन भेजा और पूछताछ के लिए 4 मार्च को बुलाया है। इससे पहले ED ने अभी तक 7 बार सम्मन भेजा था, लेकिन Kejriwal पेश नहीं हुए। ED के 7 सम्मन पर 7 बहाने भी बना चुके हैं। चलिए आपको भी बताते हैं कि कैसे Kejriwal ने 7 सम्मन पर 7 तरीके के अलग-अलग बहाने बनाकर पेश होने से साफ तौर पर मना कर दिया। दिल्ली की शराब नीति में हुए घोटाले से जुड़े मामले में ED ने सीएम Arvind Kejriwal को पहला सम्मन 30 अक्टूबर 2023 को भेजा था और पूछताछ के लिए 2 नवंबर को बुलाया था। दिल्ली सीएम Arvind Kejriwal शराब नीति केस में पूछताछ के लिए जांच एजेंसी ED के सामने पेश नहीं हुए और इसके बदले Kejriwal ने ED को एक लेटर भेजकर सम्मन को वापस लेने को कह दिया। साथ ही Kejriwal ने जांच एजेंसी से सवाल किया कि आपने सम्मन में मुझे ये नहीं बताया कि मैं संदिग्ध हूं या गवाह। दिल्ली के शराब घोटाले मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को दूसरा सम्मन 18 दिसंबर 2023 को भेजा और 21 दिसंबर को पूछताछ के लिए बुलाया, लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने ED के दूसरे सम्मन पर अपना जवाब दिया। उन्होंने अपने जवाब में लिखा कि मैं हर कानूनी सम्मन मानने को तैयार हूं, लेकिन ED का ये सम्मन भी पिछले सम्मन की तरह ही गैर कानूनी है। सीएम Kejriwal को ED ने तीसरा सम्मन 22 दिसंबर को जारी किया और उन्हें 3 जनवरी को पेश होने को कहा था, लेकिन Kejriwal ED के सामने पेश होने की बजाय विपश्यना के लिए पंजाब के होशियारपुर पहुंच गए। मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने ED के तीसरे सम्मन पर 3 जनवरी को जांच एजेंसी को लिखित जवाब भेजा। उन्होंने ED को अवगत कराया कि फिलहाल राज्यसभा चुनाव और गणतंत्र दिवस की तैयारियों में व्यस्त हैं। वो एजेंसी की किसी भी प्रश्नावली का जवाब देने को तैयार हैं। दिल्ली में शराब घोटाले मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय ने चौथा सम्मन 13 जनवरी को जारी किया और 18 जनवरी को पूछताछ के लिए बुलाया। Kejriwal के चौथे सम्मन पर आम आदमी पार्टी ने कहा कि ED ने कहा है कि Kejriwal आरोपी नहीं है, फिर उन्हें क्यों बुलाया जा रहा है? भ्रष्ट नेता बीजेपी में जाते हैं, उनके मामले बंद हो जाते हैं। हमने कोई भ्रष्टाचार नहीं किया है, हमारा कोई भी नेता बीजेपी में नहीं जाएगा। Arvind Kejriwal को ED ने 31 जनवरी को पांचवां सम्मन भेजा और 2 फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया। आम आदमी पार्टी की तरफ से Kejriwal को पांचवें सम्मन पर कहा गया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय की तरफ से जारी किए गए सम्मन के पीछे एक राजनीतिक षड्यंत्र है और विपक्ष के नेताओं को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। दिल्ली शराब घोटाले में मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को ED ने छठा सम्मन 14 फरवरी को भेजा था और 17 फरवरी को पेश होने के लिए कहा था। Kejriwal ED के छठे सम्मन पर भी पेश नहीं हुए। Kejriwal आपने कहा कि सम्मन गैर कानूनी है, वैधता का मामला अब कोर्ट में है। वहीं दिल्ली के सीएम Kejriwal को ED का सातवां सम्मन 22 फरवरी 2024 को दिया गया और उन्हें पूछताछ के लिए 26 फरवरी 2024 को बुलाया गया, लेकिन इस बार भी वो पेश नहीं हुए। Kejriwal की पार्टी की तरफ से कहा गया कि रोज सम्मन भेजने की बजाय कोर्ट के फैसले का इंतजार ED को करना चाहिए। पांच पॉइंट्स पर सीएम से होनी है पूछताछ। ED ने कोर्ट में बताया है कि वो पांच बिंदुओं के आधार बनाकर Arvind Kejriwal से पूछताछ करना चाहती है और ED के मुताबिक अगर देखा जाए तो जांच में पांच पॉइंट सामने आए हैं, जिसमें पहला है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम के दौरान 338 करोड़ रुपए आम आदमी पार्टी तक पहुंचे हैं। शराब माफिया से 338 करोड़ रुपए आपको मिले। मनीष सिसोदिया की बेल पर Supreme Court में सुनवाई के दौरान Enforcement Directorate ने 338 करोड़ रुपए की मनी ट्रेल अदालत के सामने रखी थी, जिसमें यह साबित हो रहा था कि आबकारी नीति के दौरान शराब माफिया से 338 करोड़ रुपए आम आदमी पार्टी तक पहुंचा है। पार्टी के संरक्षक Arvind Kejriwal हैं, इसलिए उनसे पूछताछ करना भी जरूरी है। आरोपियों से Kejriwal की हुई थी वीडियो कॉल, ये दूसरा पॉइंट है। वहीं ये जो पॉइंट है इसमें आबकारी घोटाले के आरोपी इंडो स्पिरिट के डायरेक्टर समीर महेंद्रू ने पूछताछ में ED को ये बताया कि Arvind Kejriwal के बेहद ही करीबी विजय नायर ने उनकी मुलाकात फेस टाइम ऐप के जरिए अरविंद से करवाई थी, जिसमें Arvind Kejriwal ने उससे बोला था कि विजय नायर उसका आदमी है और इसे नायर पर भरोसा रखना चाहिए। आबकारी नीति की मीटिंग सीएम के आवास पर हुई थी। तो वहीं तीसरा पॉइंट ED ने यह बताया कि नई आबकारी नीति को लेकर मीटिंग Arvind Kejriwal के घर पर ही हुई थी। शराब नीति बनाने में Kejriwal की भूमिका है। चौथा पॉइंट मनीष सिसोदिया के तत्कालीन सचिव सी अरविंद से पूछताछ के दौरान बताया गया कि आबकारी नीति में 6% का मार्जिन प्रॉफिट था, जिसे Arvind Kejriwal की मंजूरी से ही 12% किया गया था। यानी आबकारी नीति बनाने में Arvind Kejriwal की भूमिका थी। शराब नीति के लिए कैबिनेट बैठक Kejriwal ने बुलाई थी। और ये रहा पांचवा और आखिरी पॉइंट, जिसमें नई आबकारी नीति को लेकर जो कैबिनेट बैठक हुई थी वो कैबिनेट बैठक मुख्यमंत्री की तरफ से ही बुलाई जाती है। ED इन्हीं पांच पॉइंट्स को लेकर Arvind Kejriwal से पूछताछ करना चाहती है। मनीष सिसोदिया एक साल से जेल में। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने पूर्व मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर होने वाली नियमित सुनवाई को टाल दिया है, क्योंकि सिसोदिया की सुधारात्मक याचिका Supreme Court में लंबित है। मामले की सुनवाई अब 2 मार्च को होगी। सिसोदिया एक साल से जेल में बंद हैं और उन्हें फरवरी 2023 में गिरफ्तार किया गया था। वहीं संजय सिंह भी जेल में हैं, उनको भी जमानत नहीं मिल रही है। शराब घोटाले में 4 अक्टूबर 2023 को दिल्ली में संजय सिंह के सरकारी आवास पर 10 घंटे से ज्यादा तक छापेमारी और लंबी पूछताछ के बाद ED ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था और 8 दिन तक ED कस्टडी में पूछताछ के बाद उन्हें तिहाड़ जेल भेज दिया गया था। ED का आरोप है कि संजय सिंह आबकारी नीति को बनाने में उनकी भी अहम भूमिका थी और वो रिश्वत के लेन देन से भी जुड़े हुए थे। उन्हें अब तक जमानत नहीं मिल पाई है। लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या इस बार Arvind Kejriwal ED के सामने पेश होंगे या फिर से कोई नया बहाना बनाकर तैयार कर देंगे। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।